ये संस्कित विश्विद्याले दुवरा दिये एक टास्त है कि शवी महाविद्यालों में दस दिन का समभावब सम काज्र्म किया जाएगा इसमें संस्कित को इन भोलचाल की भासा बनाना है शाथ शातराओं को भी साथ में समाज के ऐसे लोग भी जो इना संस्कित बोलना चाहते हैं उनको भी इससे जोड़ा जाए प्रेज किया जाए उसी के ताथ संस्कित माविज्यालों में दस दिबसी है अठाथ तारीक से शुरू हुआ था आज अठाथ तारीक है समापन है इसमें दस दिनों तक बच्चे को संस्कित में बोल चाल कुछ बाहरी लोग भी थे समाज के जिनको इक्षाती की संस्कित जाने बुझे वो लोग भी इसमें भाग लिया है और काजक्रम चातरों की शंख्या की उपस्किती ही बताती है कि काजक्रम सफला संस्कित का कैशे विकास हो इसी के तारीक से ने काजक्रम किया गया बारा तारीक से इसी की दूसरी कड़ी शुरू करूँगा कि जो बच्चे कुछ छुट गया है या और भी समाज के लोग है जिनको इक्षा है या इस काजक्रम में भी जो लोग भाग लिया है चातने यह और अच्छाम करें उनके लिए बारा तारिक से है ना बारा अगस्ट से है ने काजक्रम होगा जो संस्क्रित समझभाशन कारेशाला हुई है इस संस्क्रित महाविद्याले के प्रांगण में लगभग पचास छात्र छात्राओं ने भाग लिया था और इसका मूलत तो यह था आधुनिकंभव संस्कृत भारत की पहचान है जो विश्व भर में हम लोग जाने जाते हैं संस्क्रित संस्क्रित का साहित भंडार ज्यान भंडार और जो स्रिष्ट संस्कारों की भाषा है वैं ज्यानिक रूप से परिश्कृत है और जितने भी काव्य रचनाए की गई है आदी काव्य वालमी की रामायन से लेकर के अभी तक ये सब अपने आप में सर्वोत्म कृतियां है और संस्कृत महाविद्याले में बच्चों को भाषा की ग्यान के लिए ग्यान रहते हुए भी लोग संस्कृत नहीं बोल पारते हैं तो उनके संस्कृत बोलने में प्रवाह आ जाए संस्कृत का ज्यान है लेकिन वो भाषा में उसको प्रिवर्थित नहीं कर पाते हैं इसके लिए समय समय पर इस महाविद्याले में एक शम्ता का दस दिन का संस्कृत सिविर चलाए जाती है इस सिविर में बच्चों को सरल संस्कृत सिखाने का संस्कृत अस्यकार्ज क्रमस्य एक मातुर समस्ती जने जने ग्रिहे ग्रिहे संस्कृत भासा भवेत विश्चो कल्यानाय संस्कृत भासाया ध्यनम पर्मम आवस्यकम संस्कृतम बिना जीवनम बेर्थम अतेव संपुन जनानाम कृते संस्कृत वदनम में चप्रा से आयूं हूं हान जे हम इसे कॉलेज में पढ़ते हैं हमारा कॉलेज का नाम है राजकी संस्कृत महाविध्याल है और अभी यह जो संगोष्टी चली है यह 19 तारिक से 28 तक चली और आज इसका समापती हुआ है और हमें इस संगोष्टी से बहुत सारी सुविदाय मिली हम अपनी संस्कृत भाषा के बारे में जाने और इसका आगे हमारे जीवन में क्या उप्योग है यह हम जाने आज से पहले हम यह चीज उतना नहीं समझ पाते हैं कि संस्कृत हमारे जीवन में क्या महत्वे रखता है पर हमारे गुरू और आचारे की कृपाई से हम यह जान सकें